तो डियर स्टूडेंट, ये है बीए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर हिंदी साहित्य के hindi kavya का पूरा का पूरा मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर, जो कि इसी वर्ष 2023 और 24 के सेशन का ये पेपर है। और इसमें जो जो मैंने क्वेश्चन बताए थे महासंग्राम वीडियो में, लगभग लगभग वही प्रश्न सारे परीक्षा में पूछे गए थे। और गारंटी लेता हूँ जो भी छात्र इस वीडियो को देख लेते हैं उनको मैं पूरा भरोसा दिला रहा हूँ कि इसमें से कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपकी परीक्षा कल परसों या जब भी होने वाली है तो उसमें भी आएंगे। तो चलिए हम आपको बताते हैं कौन कौन से क्वेश्चन आपको तैयार करके जाना है, तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। और ये इसी वर्ष का मॉडल पेपर है तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी कि क्वेश्चन किस प्रकार के आ रहे हैं, मॉडल पेपर किस प्रकार का है। तो चलिए शुरू करते हैं। पूरी जानकारी यहाँ पर प्रस्तुत है, आप देख पा रहे होंगे। सबसे पहले अति लघुत्तरीय क्वेश्चन में हम आपको सिलेक्ट कराएंगे, फिर लघु, फिर दीर्घ, ठीक है। तो अति लघुत्तरीय में आपको यहाँ पर बहुत सारे यहाँ पर दिशा निर्देश दिए जाएंगे, कितने शब्दों में कितने प्रश्न का उत्तर देना है। जैसे कि यहाँ पर दिया पचास शब्दों में उत्तर देना, प्रति प्रश्न का दस प्रश्न हैं और प्रति प्रश्न के लिए तीन नंबर भी दिए जाएंगे। तो पहला प्रश्न है कि नाथ साहित्य में गोरखनाथ के महत्व पर प्रकाश प्रकाश डालिए। तो मैं आपको बता दूं, गोरखनाथ से जुड़ा क्वेश्चन मैंने आपको पहले बता रखा था कि एक प्रश्न जरूर आएगा और फाइनली वो आया भी। और गारंटी लेता हूं अगर आपकी परीक्षा कल परसों में लगी है तो ये एक प्रश्न आपको गोरखनाथ से जुड़ा प्रश्न आएगा। इस प्रश्न को तैयार कर लीजिएगा। इससे सिमिलरिटी और भी क्वेश्चन जो आपको होंगे वो हमारे महासंग्राम वीडियो में मिल जाएंगे, उनको भी आप प्रिपेयर कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर फोकस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि सिद्ध साहित्य के प्रमुख कवि का संक्षिप्त परिचय दीजिए। ये प्रश्न 2023 और 24 के सेशन के hindi kavya में ये नया प्रश्न ऐड हुआ है, ठीक है, कुछ नया है, ठीक है, ये पिछले सालों में नहीं पूछा गया है। तो इसके बारे में आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन इस बार ये नया आया था। इसमें कह रहा है कि सिद्ध साहित्य के प्रमुख कवि का संक्षिप्त परिचय दीजिए। तो सिद्ध साहित्य के कुछ प्रमुख कवि हैं जिनका नाम है, नंबर एक पे ध्यान से सुनेंगे, सरहप्पा। कौन है? सरहप्पा, थोड़ा स्ट्रॉन्ग नाम है। दूसरे हैं, ठीक है, सबरप्पा, और तीसरे हैं, तीसरे लिख दीजिएगा लुयप्पा, और चार नंबर पे आप लोग लिख सकते हैं कढ़प्पा, ठीक है। ये चार कुछ प्रमुख कवि हैं जिनके बारे में आपको संक्षिप्त परिचय देना है, ठीक है। यही क्वेश्चन कह रहा है सिद्ध साहित्य के प्रमुख कवि का संक्षिप्त परिचय दीजिए। ओके ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भैया सगुण और निर्गुण काव्य का स्वरूप स्पष्ट कीजिए। गारंटी ले रहा हूं आपके भी प्रश्न, मतलब कि आपकी भी परीक्षा में प्रश्न आएगा, ठीक है। सगुण काव्य धारा से जुड़ा और निर्गुण काव्य धारा से जुड़ा क्वेश्चन आता है। तो ये क्वेश्चन कह रहा है कि सगुण और निर्गुण का स्वरूप जो है ना वो आपको स्पष्ट कर लीजिए, मतलब एक जैसा है या फिर इसमें क्या है, इसमें क्या है, इसके प्रमुख कवि कौन है, इसके प्रमुख कवि हैं, कौन सी रचनाएं सगुण की हैं, कौन सी निर्गुण की, वो आपको लिखना है, ठीक है, स्पष्ट कीजिए, ठीक है, ओके। अगला प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, तुलसीदास जी से जुड़ा क्वेश्चन है कि प्रमुख कवि तुलसीदास के राम पर अपना विचार व्यक्त कीजिए। तो सिंपल सा बात है भैया, तुलसी जी ने राम भक्त शाखा के कवि हैं, तो राम भक्त के शाखा के बहुत सारी उन्होंने रचनाएं रची हैं, ठीक है, राम के ऊपर। तो इनसे जुड़ा तो सिंपल सा क्वेश्चन बनता है कि आएगा ही आएगा। तो आप सभी सिंपल सा इनकी कोई भी रचना पढ़ लीजिए, चाहे रामायण पढ़ लीजिए, फिर कुछ भी पढ़ लीजिए, तो उसमें आपको पता चल जाएगा इन्होंने क्या किया है। तो आपको तुलसी जी के जो राम हैं, ठीक है, उस पर आपका विचार क्या है कि तुलसी जी ने राम के प्रति कैसी भावना थी, कैसे इन्होंने इतना मन से इनके रचनाएं रची, उसके बारे में आपको अपनी व्यक्तिगत भावना, व्यक्तिगत विचार रखना है बस, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि अष्टछाप के कवियों के नाम लिखिए। मैंने गारंटी ली थी कि ये प्रश्न आएगा ही आएगा और फाइनली ये आया भी। अगर आपकी परीक्षा भी लगी है तो ये प्रश्न आपकी भी परीक्षा में नब्बे प्रतिशत उम्मीद है कि आएगा ही आएगा, इसको तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। तो अष्टछाप के कवियों के नाम ध्यान से सुनेंगे। नंबर एक पे लिखेंगे आप सभी कौन कौन से हैं। नंबर एक पे लिखेंगे सूर, ठीक है, पहले बात सुन लीजिए, इस प्रश्न का पहले मतलब समझ लीजिए फिर उत्तर लिखेंगे, ठीक है। अष्टछाप के आठ कवियों में चार बल्लभ जो पल्लवाचार्य है इनके शिष्य थे, जबकि चार विट्ठलनाथ के, ठीक है। तो बल्लभ के शिष्य सूरदास जी, ठीक है, और परमानंद दास जी, कुंभन दास जी व कृष्णदास जी, ठीक है। और जबकि विट्ठलनाथ के शिष्य में आ जाएंगे आपके नंददास जी, चतुर्भुज दास जी, गोविंद स्वामी जी तथा छीत स्वामी जी। तो ये हैं आठ अष्टछाप के प्रमुख कवि, याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। सूरदास, परमानंद, कुंभनदास, कृष्णदास, नंददास, चतुर्भुजदास, ठीक है, गोविंद स्वामी जी और छित स्वामी जी, ये हैं। बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न हमेशा आता है। और घनानंद जी से जुड़ा मैंने आपको बताया था, तैयार कर लीजिए। घनानंद जी का पूरा जीवन परिचय आ गया, तो इनका सिंपल से लिख देंगे इनका जन्म कहाँ पर हुआ था और इनके माता पिता क्या नाम था और इनकी शिक्षा दीक्षा कैसे हुई, उनकी जो साहित्यिक योगदान कैसे रहा, उनके दृश्य के बारे में लिख देना। बस सिंपल से परिचय हो गया, क्योंकि आपको तीन ही नंबर मिलेंगे इसके लिए। अगला क्वेश्चन प्रस्तुत है कि गुरु के महत्व पर सोदाहरण कबीर के विचार बताइए, यानी कि गुरु के महत्व पर उदाहरण सहित कबीर के क्या विचार है, मतलब कि कबीर ने गुरु को क्या महानता दी है, किस मतलब कि किस हिसाब से उन्होंने महत्व दिया है एक गुरु को। कोई गुरु है तो कबीर दास जी ने उस गुरु को किस नज़रिए से देखा, उसको किस नज़रिए से उसका मतलब रिस्पेक्ट किया है, आदर किया, सम्मान किस मतलब किस तरह उसका महत्व है उसके जीवन में, किसी भी इंसान के अंदर गुरु का क्या महत्व है, ठीक है, वो आपको बताना बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। केशव के केशवदास जी के हृदयहीनता का तात्पर्य स्पष्ट कीजिए, ठीक है, तो केशवदास जी से भी जुड़ा क्वेश्चन आया, ठीक है। और रीत सिद्ध कवि कबीर दास जी का संक्षिप्त परिचय दीजिए। देखिए इसके बारे में मैंने हंड्रेड परसेंट बताया था कि आएगा आएगा और फाइनली आया भी। रीत सिद्ध कवि बिहारी का संक्षिप्त परिचय दीजिए, ये भी आ गया, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के समस्त प्रस्तुत है कि महाकवि निराला जी यानी कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी का जीवन परिचय देना है, ठीक है, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है। ये वाला भी आपकी परीक्षा में मतलब केशवदास जी से जुड़ा क्वेश्चन आएगा और रीत सिद्ध कवि बिहारी जी से भी जुड़ा क्वेश्चन आएगा, महाकवि जो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी इनसे भी जुड़ा क्वेश्चन आएगा। तो आप अगर जीवन परिचय अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो आपको उससे ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी, उनके जीवन परिचय के बारे में पता चल जाएगा, उनके साहित्यिक जीवन और साहित्य के क्षेत्र में क्या योगदान, रचनाएँ, ये सब आपको वही में मिल जाएंगे जीवन परिचय में ही। और इन सभी का उत्तर आपको क्वेश्चन बैंक में मिल जाएगा, खरीदी है तो उसमें बुक में मिल जाएगा अगर है तो, अगर ये भी नहीं है तो आप इंटरनेट पर सर्च कर लेंगे तो वहाँ से मिल जाएगा फ्री में, ठीक है। तो यहाँ पर समाप्त होते अति लघु उत्तरीय टाइप के क्वेश्चन कुछ इसी प्रकार आपकी भी परीक्षा में आएंगे।
और आपको ऐसे ही देखने को मिलेगा खंड ब, फिर लघु उत्तरीय क्वेश्चन आएंगे। लघु उत्तरीय प्रश्न के बारे में दिशा निर्देश यहाँ पर दिया गया है, 200 शब्दों में प्रश्नों को उत्तर देना है, 3 प्रश्नों के उत्तर ही देना है बस, ठीक है। तो अलग-अलग यूनिवर्सिटियों में 3 4 5 ये क्वेश्चन का फॉर्मेट अलग-अलग हो सकता है। मतलब कुछ यूनिवर्सिटी कहती है भैया 4 प्रश्न के उत्तर दीजिए, कोई कहती है 3 दीजिए, कोई कहती है 5 दीजिए, ठीक है। तो डिपेंड ऑन यूनिवर्सिटी। तो लघु उत्तरीय का पहला क्वेश्चन है कि हिंदी साहित्य के इतिहास का काल विभाजन कीजिए। बहुत ही हाई लेवल का मैंने आपको बताया था, गारंटी है कि ये आएगा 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 और फाइनली आ भी गया। और आपकी परीक्षा अगर लगी है कल परसों में तो ये अब आपकी भी परीक्षा में आएगा ही आएगा, 100% श्योर है, ठीक है। तैयार कर लीजिएगा इसका उत्तर। अगला प्रश्न है कि भक्ति आंदोलन के उदय के कारण बताइए, यानी कि जो भक्ति आंदोलन जो स्टार्ट हुआ था इसके क्या क्या कारण थे, किस वजह से आया, ठीक है। ये क्वेश्चन कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, लेकिन भक्ति काल से जुड़ा क्वेश्चन जरूर आता है, ये आंदोलन वाला कभी कदार आता है। तो आप पढ़ सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ लेंगे ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि इसी बार 2023-24 के सेशन में क्वेश्चन आया है। अगला बहुत ही हार्ड लेवल का क्वेश्चन है, देखिए निर्गुण और सगुण काव्य, यानी कि निर्गुण काव्य धारा की जो रचनाएं हैं वह सगुण काव्य धारा की जो रचनाएं हैं उनमें क्या अंतर है और उदाहरण देकर भी स्पष्ट कीजिए। ये सिंपल सा क्वेश्चन का मतलब है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम के लिए तैयार कर लीजिएगा, हाई लेवल का है, ओके। अगला प्रश्न कह रहा है कि रीत काल के विभिन्न काव्य धाराओं पर प्रकाश डालिए। तो रीत काल से भी जुड़ा कई सारे क्वेश्चन आएंगे, आप सभी को मालूम कि रीत काल बहुत ही पॉपुलर युग है, काल है, जिससे संबंधित कई सारे प्रश्न परीक्षा में आते हैं। तो रीत काल की जो विभिन्न काव्य धाराएं हैं उनके बारे में आपको लिखना ये भी महत्वपूर्ण, इसको भी तैयार कर लीजिएंगे, ठीक है। और अब आपको हिंदी में क्या होता है ना, कुछ क्वेश्चन होते हैं, फिर क्वेश्चन के बाद आपको कुछ प्रसंग मतलब कि कुछ पैराग्राफ दे दिया जाते हैं, कुछ लाइन दे दी जाती हैं। जैसे कि यहाँ पर लिखा है कि निम्नलिखित पंक्तियों की सप्रसंग व्याख्या कीजिए, मतलब कि ये जो ये पंक्ति है, ये जो पैराग्राफ है, ठीक है, ये जो है ना, इसका संदर्भ सहित व्याख्या करना। मतलब ये जो पंक्ति है आपके पाठ्यक्रम में बीए के फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर में किस लेसन से लिया गया है और कौन से लेखक ने इसको लिखा है और इसमें यही आपको बताना संदर्भ में, ठीक है। उसके बाद आपको प्रसंग हेडिंग डालना, तो प्रसंग में इसका मतलब लिखना कि वाकई में है क्या, इसमें व्याख्या में एक एक शब्द का आपको वर्णन करना होगा, मतलब हिंदी में अनुवाद लिखना होगा, ठीक है। उसके बाद नीचे बढ़ेंगे हम लोग, नीचे लिखेंगे तो यहाँ पर अथवा करके दूसरा है, मतलब कि अगर आप उसके बारे में नहीं नॉलेज है तो आप इस पैराग्राफ की जानकारी दे दीजिए, मतलब कि किस लेसन का है, कौन रचनाकार है, कौन से लेसन से लिया गया है, ठीक है, इसका आप अनुवाद कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको अगला प्रसंग देखने को मिलेगा, ठीक है, इसमें भी लिखा कि निम्नलिखित में से प्रसंग की व्याख्या कीजिए। तो पहला यहाँ पर आपको एक पैराग्राफ और लाइन्स दी गई हैं, उसके बाद अथवा करके दूसरी भी यहाँ पर आपको पैराग्राफ और लाइन्स दी गई हैं। अगर इसके बारे में, जिसके बारे में नॉलेज, उसके बारे में आपको संदर्भ सहित व्याख्या करना होता है, ठीक है। उसके बाद इसी तरह और भी पंक्तियाँ आपको दी जाएंगी। कुल मिला के कुछ यूनिवर्सिटियों में 4 दी जाती हैं, तो इसमें से बोला जाता है कि नहीं 2 का उत्तर दीजिए, मतलब 2 का संदर्भ सहित व्याख्या करना होता है, इस प्रकार आता है, ओके।
उसके बाद इस यूनिवर्सिटियों में भाई छः दी गई हैं तो छः में से किन्हीं तीन का करना है, ठीक है। तो चलिए इस प्रकार मतलब पैराग्राफ जो होते हैं और जो ये पद्यांश मतलब कि होते हैं, गद्यांश होते हैं, पैराग्राफ होते हैं, पंक्तियाँ होती हैं, ये सभी यूनिवर्सिटियों में अलग-अलग होती हैं और हर बार चेंजेस होते रहते हैं। तो हमेशा ये नहीं कहा जा सकता कि यही आएगा, लेकिन क्वेश्चन कुछ होते हैं ऐसे जो हमेशा रिपीटेड होते हैं और भैया वो सिलेबस में आपके होते हैं तो सिंपल सा वो तो आएंगे ही आएंगे, तो इसलिए उनकी हम गारंटी ले लेते हैं। और ये जो आपका मतलब कि पैराग्राफ वाला है इसके कम चांस होते हैं आने के, ठीक है, कि दोबारा रिपीट होगा, लेकिन क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं, उसकी तो श्योरिटी है। अब आ जाएंगे हम दीर्घ उत्तर में, यानी कि जिसको बोलते हैं विस्तृत उत्तर। विस्तृत उत्तर में कह रहा है भैया कितनी एक प्रश्न का उत्तर दीजिए, कुछ यूनिवर्सिटी में कहा जाता है कि भैया किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर दीजिए दीर्घ उत्तर में, ठीक है। तो पहला प्रश्न जानते हैं कि भैया कबीर की भक्ति विषयक अवधारणा को स्पष्ट कीजिए, यानी कि कबीर जी की जो भक्ति भावना यानी कि भक्ति भक्ति हो किस प्रकार की, उसके बारे में आपको वर्णन करना। बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन परीक्षा के लिए एग्जाम को तैयार कर लीजिएगा, पक्का फंसेगा। तुलसीदास की मर्यादा भावना या फिर तुलसा तुलसीदास जी की भक्ति भावना, मतलब कि कुल मिला के तुलसीदास जी से संबंधित आपको जो भी जानकारी होगी वो अच्छे से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि सब भाई भक्ति भक्ति शाखा के कवि इन्होंने भक्ति के बारे में बहुत अच्छे से मार्मिक ढंग से रचनाएं रची हैं और उसके बारे में अपना पूरा योगदान दिया है। तो सिंपल सा बात है, यही सब आपको लिखना होगा। तो मर्यादा भावना किस प्रकार की मर्यादा को ध्यान रखते हुए उन्होंने रचनाएं रची हैं और लोगों के अंदर जागरूकता फैलाई है, तो इस प्रकार के आपको प्रश्न तैयार कर लेना आएगा, ये मैंने आपको बता भी रखा था, ठीक है। तो अगला प्रश्न क्वेश्चन है कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला छायावाद के प्रतिनिधि कवि हैं, तो यहाँ पर क्लियर होता है कि छायावाद के प्रमुख कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं, ठीक है। इस कथन की विवेचना करते हुए छायावादी जो युग है, ठीक है, उसकी कुछ काव्य यानी कि जो रचनाएं रची गई उसमें क्या क्वालिटियाँ थी, क्या विशेष था, उसके बारे में बताना। कहने का मतलब ये कि छायावाद जो युग है इसमें कुछ रचनाएं जो रची गई हैं उनमें क्या विशेष देखने को मिला है वो आपको लिखना है, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। अज्ञेय जी, ठीक है, सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य अज्ञेय इनका पूरा नाम है। तो ये बाहु बहुचाक, ठीक है, बहुमुखी काव्य काव्य प्रतिभा का परिचय दीजिए, तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न, इनका जीवन परिचय पूरा तैयार कर लेंगे, आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। बहुत ही हाई लेवल का भी क्वेश्चन है, ठीक है, ओके। तो इसी प्रकार आपको चार से पांच क्वेश्चन दिए जाएंगे दीर्घ उत्तर में भी, उसमें बताया जाएगा कितने प्रश्न का उत्तर देना है। यहाँ पर एक लाइन दी जाएगी नोट में, उसमें लिखा होगा, ठीक है। और यहाँ पर देखिए पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है, एक नंबर मतलब एक क्वेश्चन पंद्रह नंबर का एक ही करना है, ठीक है। बाकी सभी के उत्तर नहीं देना, यहाँ पर लिखा है कितने प्रश्नों का उत्तर देना, इसके बारे में जानकारी तो इसको लिखिए, इसके बारे में जानकारी तो इसको लिखिए, इसके बारे में जानकारी तो इसके बारे में लिखिए, इसके बारे में जानकारी तो इसके बारे में लिखिए। कुल मिला के एक ही प्रश्न का उत्तर देना, बस ज़्यादा का नहीं देना, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। और ये पूरा का पूरा जो मॉडल पेपर क्वेश्चन पेपर है आप सभी के समस्त मैंने प्रस्तुत कर दिया, इनमें दिए गए क्वेश्चन को सॉल्व करके आप जाते हैं तो काफ़ी हेल्प मिलेगी। बाकी हमने महासंग्राम वीडियो डाल रखी है और हम ग्रुप पे भी प्रोवाइड कर देंगे, तो वहाँ से डाउनलोड करके मतलब कि उस पर विजिट करके आप लोग ग्रुप पे वहाँ पे मैंने महासंग्राम वीडियो डाल दिया है, उसको आप देख लीजिएगा। और हमने पीडीएफ भी दे दी क्वेश्चन आंसर वाली, तो उसको भी पढ़ लेंगे, ठीक है आप सभी। और कोई क्वेश्चन जरूर पूछे। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।